सिद्धात नगर जिले में तरीब्यों को बाटा जाने वाला आनाज कोटी दारों को बिना वजन किये दिया जाता है वह भी अधिकारियों के शामने या हम नहीं का रहे हैं तस्वीरे गवा हैं वहीं इस गंबीर मामले में विभागी अधिकारी केवल लीपा पोती करने वाले ब्यान दे रहे हैं सिधार तगरजिले के बढ़कू किस्थित खादान केंद्र की या तस्वीरे हैं आप देख सकते हैं कि किस तरह विप्रन केंद्र से कोटे दारों को बिना तौल किये सीधे ट्रेक से अनाज ट्रेक्टर में लोड कराया जा रहा है अनाज के या बोरे पूरे वजन के हैं या नहीं या तो कोटे दार ही बटा सकते हैं लेकिन बिना तौल के अनाज कोटे दार को देना कानूनन गलत है कोटेदार इस मामले में चुप्पी साद लेते हैं सूत्रों की माने तो प्रतेक बोरे में नियत वजन से कम वजन आनाज होता है प्राय इन बोरियों में 4-6 किलो वजन आनाज कम होता है कोटेदार करते हैं कि इस मामले में आवाज उठाने से कुछ होता नहीं है इसलिए आवाज उठाने से क्या फायदा वहीं इस मामले को लेकर जब हमने विप्रन केंद्र के SMI अर्विन गोतम से हमने पूछा तो उन्होंने ये श्रीकार किया कि सीधे ट्रेक से ही कोटेदार को अनास सौप दिया जाता है जब हमने कहा कि आनास तो तौल कर देना चाहिए तो उनका जबाब था कि उसमें समय अधिक लगता है इसलिए सीधे एवरेस तौल के आधार पर सीधे दे दिया जाता है वहीं इस मामले को लेकर जब हमने मुख विप्रन अधिकारी से सवाल किया तो उन्होंने पहले तो नियम बताए बाद में कहा कि जल्दी पांच टन तौल के काटे लगाये जा रहे है यह समय स्या दूर कर दी जाएगी अब सवाल उठता है कि जब बिना तौल के आनाज कोटेदार को दिया जाएगा तो कोटेदार कैसे पूरा वजन आनाज गरीबों को कैसे दे पाएंगी यह खेल वर्सों से है और इसका खाम्यादा आखिर कर आम लोगों को भुखतना पड़ता है गल्ला उठाने हाथ आपको गल्ला वजन करके दे जा रहा कि बिना वजन करें तो आप उनसे कहते नहीं कि गल्ला वजन करके दीजिए कितना किलो का गल्ला मिलता आपको अभी जो आपके ट्राली में गल्ला लोड हुआ वजन करके वो कि ट्रॉक में से हुआ तो इस पर आपक्ति गुन रही चता है? जता है में दिख आपना इसाद्रूक में क्या कहते है से बाई? कहने बेढेती? कल्ला कहां से उठाय हो? आप में दिकतित इक एक दो कहा है तो आपके हैं विपिल के दो बढ़न है है जो कि अहँ है विपिल के कई बड़न हैं जो एजसे हुआप लगा है कि अईवाब में जो बचे लुप लुटा है